झांसी मंडल के अंतर्गत कानपुर के कानपुर भीमसेन खंड में गोविंदपुरी स्टेशन के समीप रात्रि करीब दो बजकर तीस मिनट बजे साबरमती एक्सप्रेस बनारस अहमदाबाद के कई डिब्बे पटरी से उतर गए। राहत की बात यह है कि हादसे में जानमाल की कोई क्षति नहीं हुई है। नॉर्दर्न रेलवे के पीआरओ अमित मालवीय ने बताया कि गाड़ी संख्या उन्नीस हजार एक सौ अड़सठ साबरमती एक्सप्रेस बनारस अहमदाबाद के कई डिब्बे झांसी मंडल के अंतर्गत कानपुर के कानपुर भीमसेन खंड में गोविंदपुरी स्टेशन के निकट समय रात्रि दो बजकर तीस मिनट बजे पटरी से उतर गए। ड्राइवर के अनुसार प्रथम दृष्टया बोल्डर इंजन से टकराया, जिसके कारण इंजन का कैटल गार्ड बुरी तरह से क्षतिग्रस्त एवं मुड़ गया। सूचना पर रेलवे के अधिकारी पूरी टीम के साथ बचाव राहत के लिए मौके पर पहुंचे हैं। रेल प्रशासन की तरफ से यात्रियों की सुविधा के इंतजाम किए गए हैं। यात्रियों को बस से कानपुर भेजा जा रहा है। वरिष्ठ अधिकारी दुर्घटनास्थल तथा नियंत्रण कार्यालय में मौजूद हैं। दुर्घटना राहत गाड़ी भी प्रस्थान कर चुकी है। रेलवे ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर। उन्होंने बताया कि प्रयागराज शून्य पाँच तीन दो दो चार शून्य आठ एक दो आठ, शून्य पाँच तीन दो दो चार शून्य सात तीन पाँच तीन, कानपुर शून्य पाँच एक दो दो तीन दो तीन शून्य एक आठ, शून्य पाँच एक दो दो तीन दो तीन शून्य एक पाँच, मिर्जापुर शून्य पाँच चार चार दो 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 शून्य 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 नौ सात, इटावा सात पाँच दो पाँच शून्य शून्य एक दो चार नौ, टुंडला सात तीन नौ दो नौ पाँच नौ सात शून्य दो पर लोग संपर्क कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि गाड़ी संख्या चौदह हजार एक सौ दस व चौदह हजार एक सौ नौ कानपुर सेंट्रल चित्रकूट यात्रा प्रारंभ करने की तिथि सत्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस। बाईस हजार चार सौ बयालीस की आने वाली रेल सत्रह अगस्त 2024 को बाईस हजार चार सौ इकतालीस चलेगी। आंशिक निरस्तीकरण शून्य चार एक चार तीन खजुराहो कानपुर सेंट्रल यात्रा प्रारंभ करने की तिथि 17 अगस्त 2024 बांदा में आंशिक निरस्त होगी। शून्य चार एक चार चार कानपुर सेंट्रल खजुराहो यात्रा प्रारंभ करने की तिथि 17 अगस्त 2024 बांदा से चलेगी। गाड़ी संख्या शून्य पाँच तीन दो छः लोकमान्य तिलक टर्मिनस गोरखपुर यात्रा प्रारंभ करने की तिथि 16 अगस्त 2024 वीरांगना लक्ष्मीबाई झांसी ग्वालियर भिंड इटावा कानपुर सेंट्रल के रास्ते परिवर्तित किया गया है।